Hello Friends, आज हम बनाएंगे बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और हेल्दी नाश्ता। इसे बनाना बहुत ही आसान है, झटपट घोलो और फटाफट से बना लो। और उसके साथ साथ ये हेल्दी भी है, बच्चों के लंच बॉक्स में दे सकते हैं या कभी आपको मॉर्निंग में Breakfast में समझ ना कुछ आ रहा हो ना तो आप इस नाश्ते को ज़रूर ट्राई करिएगा। छोटे से लेकर बड़ों तक सभी को बहुत पसंद आएगा। तो देर न करते हुए अपनी रेसिपी स्टार्ट करते हैं। वीडियो को ध्यान से ज़रूर देखिएगा, आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। तो यहाँ पर क्या किया, एक बड़ा कटोरा ले लिया है हमने बड़ा सा, और एक कटोरी भरकर गेहूं का आटा ले लिया है। तो ये गेहूं का आटा वही है जिससे कि हम चपाती बनाते हैं, रोटी बनाते हैं, बस वही लिया है। अब एक कटोरी हमने गेहूं का आटा लिया है तो उसका वन फोर्थ मान लीजिए आपको सूजी लेनी है। सूजी आपके पास बारीक नॉर्मल जो भी है आप उसका यूज़ कर सकते हैं। आधा कप यहाँ पर दही लेना है, दही फ्रेश लीजिएगा, बहुत ज़्यादा खट्टी मत लीजिएगा, थोड़ी बहुत खट्टी है तो चलेगा। तो इसको हमें इसमें ऐड कर देना है। आज मैं मेजरिंग कप का यूज़ नहीं कर रही हूँ, कटोरी से ही पूरा मेज़रमेंट बता रही हूँ, जिससे कि सभी लोग इस नाश्ते को बना सकें। और एक कटोरी भरकर यहाँ पर हमने पानी डाल दिया है। अच्छे से सभी चीज़ों को एक बार मिक्स कर लेंगे क्योंकि इसमें लम्स नहीं होने चाहिए। तो अगर आपको बैटर थोड़ा सा गाढ़ा लग रहा है ना तो कोई बात नहीं, बाद में हम लोग उसको एडजस्ट कर सकते हैं, लेकिन अभी एक्स्ट्रा पानी बिल्कुल भी मत डालिएगा। आपको मेरे आज के वीडियो में लाइट की थोड़ी सी प्रॉब्लम लग रही होगी क्योंकि यहाँ पर लाइट की थोड़ी सी समस्या हो गई है, जिसकी वजह से वीडियो में लाइट थोड़ा सा डिम है, लेकिन मैंने कोशिश की कि आप लोग इसे अच्छे से देख सकें। तो यहाँ पर देखिए अच्छे से बैटर हमने बना लिया है, थोड़ा सा गाढ़ा सा ये दिख रहा है। अब इसमें ऐड कर देते हैं कुछ सब्जियाँ। तो एक छोटा टमाटर है, बारीक चॉप करके ऐड कर दिया है, या एक गाजर थी उसको आधा ही मैंने बारीक बारीक चॉप किया है। आप चाहें तो इसको कद्दूकस करके भी डाल सकते हैं। एक छोटी साइज़ का प्याज है, बारीक चॉप करके ऐड कर दिया है। जो लोग प्याज नहीं खाते हैं वो लोग यहाँ पर स्किप भी कर सकते हैं। इसी के साथ ही दो हरी मिर्च हैं, बारीक बारीक चॉप करके ऐड किया है। आप चाहें तो मिर्च की क्वांटिटी को कम या ज़्यादा अपने टेस्ट के अनुसार कर सकते हैं। थोड़ा सा यहाँ पर कटा हुआ हरा धनिया ऐड कर देंगे। अब इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो अगर आपको कुछ और सब्जियां इसमें ऐड करनी है या आपके घर में खाना पसंद करते हैं, आप उनको भी ऐड कर सकते हैं। जैसे कि कॉर्न है, कैप्सिकम है, शिमला मिर्च भी बहुत सारे लोग पसंद करते हैं इस नाश्ते में। तो शिमला मिर्च को भी आप बारीक चॉप करके ऐड कर सकते हैं या बीन्स को भी बारीक चॉप करके ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब अपने टेस्ट के अनुसार नमक ऐड कर देंगे। इसी के साथ ही कुछ मसाले इसमें ऐड कर देंगे। तो एक छोटी चम्मच यहाँ पर भुने जीरे का पाउडर ऐड करना है, इसका बहुत अच्छा टेस्ट आता है, तो आप ज़रूर ही ऐड करिएगा।
आधा चम्मच के लगभग इसमें हल्दी पाउडर ऐड करेंगे, इससे कलर बहुत अच्छा आ जाएगा हमारे नाश्ते में। एक चम्मच के लगभग यहाँ पर हम धनिया पाउडर ऐड करेंगे। बहुत ज़्यादा मसाले नहीं जाते हैं इसमें, थोड़ा-थोड़ा ही मसाला ऐड करना है। बहुत ही कम मसाले के साथ में, इतनी सब्जियों के साथ में ये नाश्ता बहुत ही ज़्यादा हेल्दी बनकर रेडी होता है। तो हमने यहाँ पर बहुत ही कम मसाले ऐड किए हैं, आप सभी ने देखा। आप चाहें तो यहाँ पर आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर भी ऐड कर सकते हैं, मैं ऐड नहीं कर रही हूँ। और सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लिया है। यहाँ पर बैटर अभी देखिए थोड़ा सा गाढ़ा लग रहा है, तो इसको बैलेंस करने के लिए दो तीन चम्मच के लगभग पानी और ऐड कर देंगे। तो फाइनल मैं आपको बाद में बताती हूँ कितना पानी लगभग हमने इसमें ऐड कर दिया है। और हाँ फ्रेंड, इस नाश्ते के साथ में एक ख़ास बात ये भी है कि आप इसे सिंपल प्याज टमाटर से भी बनाकर रेडी कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए हमने अच्छे से इसको मिक्स दे दिया है। इसमें हमने सूजी ऐड किया था, तो सूजी को फूलने में थोड़ा सा टाइम लगता है, लगभग पाँच से दस मिनट के लगभग आप इसे ढक कर रख दीजिएगा, जिससे कि सूजी अच्छे से फूल जाए। दस मिनट रेस्ट करने के बाद इसे ओपन करके देखते हैं तो यहाँ पर सूजी अच्छे से फूल चुकी है। और ये देखिए बैटर हमारा पहले से और थोड़ा सा थिक हो गया है, क्योंकि सूजी फूल गई है ना, तो थोड़ा सा बैटर थिक हो गया है। तो इसको बैलेंस करने के लिए इसमें थोड़ा सा पानी और ऐड करना पड़ेगा। अब यहाँ पर मैं आपको बताती हूँ हमने कितना पानी ऐड किया है। तो एक कटोरी हमने पहले पानी ऐड किया था, उसके बाद वन फोर्थ कटोरी और पानी ऐड कर दिया है। इससे हमारा बैटर बिल्कुल परफेक्ट बनकर रेडी हुआ है। और इसकी कंसिस्टेंसी बहुत ज़्यादा रनी नहीं रखनी है। ये देखिए मैं चमचे से आपको गिरा के दिखा रही हूँ, थोड़ा सा पोरिंग है बट रनी बिल्कुल भी नहीं है। तो इसका बैटर हमें थोड़ा सा गाढ़ा ही रखना है। मैं यहाँ पर रेसिपी के बारे में स्टेप बाय स्टेप आपको बता रही हूँ, जिससे कि आप लोग भी इसे जब भी ट्राई करें ना तो परफेक्ट रेसिपी आपके घर पर बनकर रेडी हो। और ये बहुत ही सिंपल है, तो आप सभी लोग इसे बना सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए गैस पर मैंने एक पैन रखा है और आज मैं इसे बना रही हूँ मस्टर्ड ऑयल से। तो आप घी, बटर, तेल जो भी खाना पसंद करते हैं उससे आप बना सकते हैं। दो तीन ड्रॉप इसमें हमने तेल के डाल दिए हैं और कॉटन से इसको वाइप कर दिया है। पैन को बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करना है, बिल्कुल से जैसे हल्का हल्का गर्म होना तो आपको दो चमचा भर के बैटर को सेंटर में डाल देना है। अब इसे हमें बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं फैलाना है, थोड़ा सा थिक ही रखेंगे, क्योंकि इसमें सब्जियां ऐड है ना, बहुत ज़्यादा अगर पतला करेंगे तो बीच से फट जाएगा।
ये नाश्ता गेहूं के आटे से बना है, ये तो कोई पहचान ही नहीं पाएगा। जिसे भी खिलाएंगे ना बहुत ही अमेजिंग सा टेस्ट आता है, खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो बस देखिए इसको हमने फैला दिया है। फैलाने के बाद लिड लगाकर लगभग डेढ़ से दो मिनट हमें पकाना है, जिससे कि ऊपर से हल्का सा ये सूख जाए, मतलब ड्राई हो जाए। जब ऊपर से ड्राई होगा तभी आप समझ जाइएगा नीचे से पक चुका है। बस ऊपर से भी हमें दो तीन ड्रॉप तेल के डाल देने हैं और उसके बाद ही आप इसे पलटिएगा।
इस बात का खास ध्यान रखिएगा कि ऊपर से बिल्कुल से ड्राई हो जाना चाहिए, तभी आप पलटिएगा, नहीं तो क्या होता है टूट जाता है। तो बस ये देखिए हमने इसको टर्न कर लिया है, बहुत ही आसानी से ये टर्न हो जाता है, बिल्कुल भी नहीं चिपकता है। थोड़ा सा अपनी स्पैचुला से इसको प्रेस कर दीजिएगा। और इस नाश्ते को सेंकने के लिए आप बिल्कुल से स्लो फ्लेम का ही यूज़ करिएगा, जिससे कि अंदर तक ये बहुत ही अच्छे से पक जाएगा। अलट पलट के गोल्डन कलर आने तक आप इसको सेंक लीजिएगा, या तो थोड़ी सी ब्राउन चित्तियाँ आ जाएंगी ना, तो हमारा नाश्ता ऊपर से थोड़ा सा क्रिस्पी हो जाएगा। इसी तरीके से हम बचे हुए बैटर से सभी नाश्ते बनाकर रेडी कर लेंगे। और ये एक नाश्ता हमारा बनकर रेडी है, इसे निकाल लिया हमने प्लेट पर और सभी नाश्ते इसी तरीके से गर्मा-गर्म बनाकर हम सभी को सर्व कर सकते हैं। उम्मीद करती हूँ आज की ये रेसिपी आप सभी को पसंद ज़रूर आई होगी। पसंद आई है फ्रेंड्स तो लाइक ज़रूर करिएगा, फैमिली फ्रेंड्स और रिश्तेदारों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। और जो लोग मेरे चैनल पे न्यू हैं, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। इसी तरह की आसान और यूनिक रेसिपी देखने के लिए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिएगा, जिससे कि मैं जो न्यू वीडियोस अपलोड करती हूँ उसकी नोटिफिकेशन आप सभी को फटाफट से मिल जाए। तो यहाँ पर ये नाश्ता मैं आपको दिखा रही हूँ कितना ज़्यादा सॉफ्ट है, ऊपर से क्रिस्पी रहता है, अंदर से सॉफ्ट रहता है। अब भी बहुत ज़्यादा गर्म है, तो मेरे हाथ में लग रही है गर्म, लेकिन मैं आपको तोड़ के दिखा रही हूँ, अंदर से बिल्कुल भी कच्चा नहीं है, पूरी तरीके से पक चुका है। और इसे मैं सर्व कर रही हूँ टमाटो सॉस के साथ में। आप चाहें तो ग्रीन चटनी के साथ में भी इसे सर्व कर सकते हैं या सिंपल चाय के साथ एंजॉय कर सकते हैं। खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी होता है फ्रेंड्स, एक बार बनाना तो बनता है। और आप लोग इस नाश्ते को बनाइएगा जब ना, मेरे साथ ज़रूर शेयर करिएगा कि आपके घर में सबको कैसा लगा। वीडियो हो सकता है आपको थोड़ी सी बड़ी लग रही हो, लेकिन ये नाश्ता जब भी आप घर पे ट्राई करेंगे बहुत ही झटपट से बनकर रेडी हो जाएगा। लेकिन यहाँ पे क्या होता है, अच्छे से एक्सप्लेन करना बहुत ज़रूरी होता है, जिससे कि आप लोग घर में जब भी कभी ट्राई करें तो आपका कोई भी सामान वेस्ट ना जाए, मतलब कि आप भी परफेक्ट और टेस्टी नाश्ता घर पर बना सकें। तो आप लोग इस नाश्ते को ज़रूर ट्राई करिएगा और अपना फीडबैक मेरे साथ शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मिलती हूँ एक नई रेसिपी के साथ, तब तक अपना ध्यान रखिए। Bye bye, take care.